Ayodhya के Ram Mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का भव्य और बेहद बड़ा आयोजन संपन्न होने के बाद लगा था कि अब उत्तर प्रदेश प्रशासन, उत्तर प्रदेश सरकार और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath राहत की सांस लेंगे। लेकिन ये क्या, CM yogi Ram Mandir प्राण प्रतिष्ठा के दूसरे ही दिन अचानक फिर से अयोध्या आ पहुंचे। प्रदेश के आला अधिकारियों के दलबल के साथ CM yogi के अचानक पहुंचने से अयोध्या में खलबली मच गई, क्योंकि मुख्यमंत्री का चौबीस घंटे में ही दूसरी बार अयोध्या आना किसी बड़ी वजह की ओर इशारा कर रहा है। उनका इस तरह से अयोध्या पहुंचना सामान्य नहीं लग रहा। दरअसल Ayodhya Ram Mandir में प्राण प्रतिष्ठा के दूसरे दिन इसे जब आम श्रद्धालुओं के लिए खोला गया तो यहाँ इतनी बड़ी संख्या में भीड़ उमड़ पड़ी कि उसे संभालना मुश्किल सा दिखाई दिया। हालांकि प्रशासन को इस बात का अंदाजा तो था कि मंदिर खुलते ही पहले दिन बड़ी संख्या में श्रद्धालु आ सकते हैं, इसे लेकर बाकायदा जरूरी इंतजाम भी किए गए थे, लेकिन भीड़ इतनी ज्यादा होगी इस बात का अंदाजा शायद अधिकारियों को नहीं रहा होगा। लिहाजा जब श्रद्धालुओं की भीड़ की खेप की खेप मंदिर की ओर आने लगी तो तमाम इंतजाम और सारी व्यवस्थाएं नाकाफी दिखाई दी। श्रद्धालु इतनी तादाद में Ram Mandir में दर्शन के लिए पहुंचने लगे कि खुद पुलिस और प्रशासन के आला अफसरों को व्यवस्था संभालने के लिए उतरना पड़ा। मंदिर में प्रवेश द्वार से लेकर मंदिर के गर्भगृह और निकासी द्वार तक उत्तर प्रदेश पुलिस के अलावा कमांडोज भी सुरक्षा और लोगों की जांच में मुस्तैद दिखाई दिए। संभावना इस बात की जताई जाने लगी थी कि कहीं श्रद्धालुओं की आड़ में कोई अराजक तत्व मंदिर में ना घुस जाए। ऐसे में एहतियातन ए टी एस के कमांडोज को भी ड्यूटी में तैनात किया गया। अयोध्या में इस तरह की स्थिति के बीच शायद प्रशासन ने इसे ज्यादा गंभीरता से लिया और शायद CM yogi ने भी इस बात की चिंता की, तभी वे न सिर्फ अयोध्या पहुंचे बल्कि हेलीकॉप्टर में सवार होकर उन्होंने अयोध्या शहर के साथ साथ राम मंदिर का हवाई सर्वे भी किया। CM yogi के साथ उत्तर प्रदेश के कुछ बड़े अधिकारी भी मौजूद रहे। आपको बता दें कि मंदिर में दर्शन के पहले ही दिन लगभग ढाई से तीन लाख श्रद्धालु रामलला के दर्शन कर चुके हैं। इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि राम मंदिर और रामलला को लेकर श्रद्धालुओं में किस तरह के भाव हैं और वे दर्शन करने के लिए कितने ज्यादा उत्सुक और उत्साहित हैं। उनकी सुरक्षा के लिए आठ हजार से ज्यादा सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए हैं। साथ ही प्रशासन लोगों से ये अपील भी कर रहा है कि वे अयोध्या आने और मंदिर में दर्शन के लिए इतनी हड़बड़ाहट ना दिखाएं। प्रशासन की ओर से आराम से कुछ दिनों के बाद अयोध्या में आने की सलाह लोगों को दी जा रही है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।